If a is equal to x by x is a factor of 24, x by x क्या होगा, 24 का factor, then the find of number of a। तो मतलब यहाँ पर क्या करना है आपको, ये 24 के फैक्टर्स लिखना है, कौन से कौन से टेबल में आता है आपको लिखना है। तो यहाँ पर आप लिखेंगे a is equal to 24, 1 के टेबल में आएगा, 2 के टेबल में आएगा, 3 के टेबल में आएगा, 4 के टेबल में, 6 के टेबल में, 8 के टेबल में, 12 के टेबल में, 24 के टेबल में, ये सारे टेबलों में 24 आएगा। तो number of a is equal to 1 2 3 4 5 6 7 8, ये 8 होगा। इसको आप लिख सकते हैं नंबर ऑफ 8, इस तरह आप इसका आंसर लिख सकते हैं। चलिए उसके बाद हम क्या करेंगे, नेक्स्ट सेकंड वाला, find the HCF 24 and 33 by using division algorithm को आपको लेना है। तो यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, 33 को 24 से आपको डिवाइड करना पड़ेगा। 24 वन ज़ा 24, माइनस करने पर 9, फिर इसको 24 ले लेंगे तो 9 टू ज़ा 18, माइनस करने पर आएगा 6, फिर आप 6 को 9 से, 6 वन ज़ा 6 बच जाएगा 3, फिर इसको 6, 3 टू ज़ा 6, ये हो जाएगा 0। अब यहाँ पर आपको यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम लिखना है यहाँ पर, और यहाँ पर आपको एच सी एफ ले लेंगे तो ए थ्री होगा, यहाँ पर लिखना है एच सी एफ थ्री होगा, और आपको लिखना है Euclid division algorithm, Euclid division algorithm ये 33 है is equal to 24 into one plus nine, 24 into nine plus ए और 24 इंटू वन प्लस नाइन। उसी तरह 24 is equal to nine into two plus six, nine into two plus six. उसी तरह नेक्स्ट अगर आप ले लेंगे तो nine is equal to six into one plus three, six into one plus three, फिर 6 ले लेंगे, six is equal to three into two plus zero, three into two plus zero. इस तरह ये स्टेप आपके यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम के। यहाँ पर देखिए, write the common difference and arithmetic progression whose nth term is given. A n is equal to 3n plus 7 दे रखा है, तो इसका कॉमन डिफरेंस आपको फाइंड आउट करना है। तो सपोज n is equal to अगर 1 ले लेंगे हम तो 3 into one plus seven, three one ज़ा थ्री प्लस सेवन हो जाएगा ये 10।
N is equal to अगर टू ले लेंगे हम तो three into two plus seven, three two ज़ा सिक्स प्लस सेवन ये हो जाएगा थर्टीन, ठीक है। और उसी तरह यहाँ पर आपको एन इज इक्वल टू अगर थ्री ले लेंगे आप तो यहाँ पर three into three plus seven हो जाएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन प्लस सेवन हो जाएगा ये सिक्सटीन। तो यहाँ पर d is equal to आप क्या ले सकते हैं, common difference A two minus A one is equal to A three minus A two अगर रहा तो ये ए पी होगा। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन यहाँ पे कह रहा है इसलिए अर्थमेटिक प्रोग्रेशन होगा। तो यहाँ पर A one A two A three, तो A two thirteen minus ten, A three minus A two sixteen minus thirteen, ये दोनों को माइनस कीजिए थ्री, ये दोनों को माइनस कीजिए थ्री, ये क्या होगा, ए पी होगा। यहाँ पर देखिए if P x is equal to x power of four plus one then the find P of two minus P of two. ये P x is equal to x power of four plus one given है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, पी ऑफ टू रखना है पहले, ये two is equal to two power of four plus a one, two को अगर फोर टाइम लिखकर मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन हो जाएगा, प्लस ए वन है seventeen. P of minus two भी रखना है आपको, P of minus two is equal to ये minus two power of four plus a one, फिर दोबारा टू टू फोर टू एट टू सिक्सटीन हो जाएगा प्लस ए वन, ये दोनों को ऐड कीजिए सेवनटीन। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर P of two minus P of two मतलब P of two minus P of minus two, पहले वाला आंसर सेवनटीन, दूसरे वाला आंसर सेवनटीन, ये दोनों को माइनस करने पर जीरो। इस तरह आप इसको लिख सकते हैं। ये find the root of the quadratic equation, roots find out करना है। रूट का मतलब three into x square three x square, इसके फैक्टर्स आपको फाइंड आउट करना है। थ्री वन ज़ा थ्री, ये प्लस ये माइनस ले सकते हैं, एक्स और x, x square plus three x minus one, ये इसलिए ले रहे हैं थ्री वन ज़ा थ्री इसलिए ले रहे हैं क्योंकि थ्री में से अगर वन निकालेंगे तो टू है, तो यहाँ पर प्लस टू ही होना हमको प्लस टू आ जाएगा, तो इसलिए एक्स स्क्वायर टू एक्स हटा के ये दोनों आप रख सकते हैं। Three x minus one x minus three is equal to zero, x common x plus three as it is, इधर भी एक एक्स प्लस थ्री ये minus one is equal to zero, दोनों ब्रैकेट सेम हो गए, एक ब्रैकेट एक्स प्लस थ्री फिर यहाँ का x minus one is equal to zero, x is equal to इस तरफ ला लीजिए माइनस थ्री और एक्स इज इक्वल टू इसको इस तरफ ला लीजिए माइनस वन को प्लस वन, ये दो इसके रूट्स हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं x is equal to minus three और, और x is equal to one, ये वैल्यूज है। For what value of t, t की क्या वैल्यू होगी, the pair of linear equation ये हैव नो सॉल्यूशंस कह रहा है यहाँ पे, ये सोल्यूशन नहीं होंगे। Two x minus t y is equal to five है, अब एक है three x plus two y is equal to eleven है। नो सोल्यूशन में a one by a two is equal to b one by b two not equal to c one by c two हो गए। तो यहाँ पर a one और B one C one, A two B two C two. A one by A two का मतलब two by three, B one minus T B two two, not equal to ये क्या होगा फाइव बाई एलेवन। अब आपको क्या करना है, ये दोनों को यूज़ करना है क्योंकि ये तो नॉट इक्वल टू है। ये two by three is equal to minus T by two, three into T three T, two two ज़ा क्या होगा ये फोर, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं, T is equal to minus four by three, ये आंसर ठीक है। इस तरह आप सॉल्व कर सकते हैं।